नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल alltechnicalsolution में। दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो दोस्तों, आजकल हर कोई इंसान mx Player अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेता है और उसे यूज़ करता है, क्योंकि दोस्तों ये एक बेस्ट वीडियो प्लेयर ऐप है, तो जाहिर सी बात है कि हर कोई इसे यूज़ करता होगा। लेकिन दोस्तों आप सब इसे यूज़ तो करते हो, लेकिन इसके जो हिडन फीचर्स उसके बारे में तो आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम ऐसी पाँच ट्रिक्स आपको बताने वाले हैं कि जिनके बारे में आप डेफिनेटली नहीं जानते होंगे। इन पाँच सीक्रेट फीचर्स को जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए, इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना मैं सीधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं फीचर नंबर वन के बारे में। तो दोस्तों ये मेरे मोबाइल की एक वीडियो है जिसे मैं प्ले करके आपको फीचर नंबर वन के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं प्ले करता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने इस वीडियो को ओपन किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप जब इसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैक्सिमम 15 तक ये वॉल्यूम बढ़ सकता है। अगर आपके मोबाइल में वॉइस कम हो या आपके वीडियो की वॉइस थोड़ी सी कम हो तो आपको इसको सुनने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों ट्रिक नंबर वन ये है कि हम इसका वॉल्यूम और कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ वीडियो के ऊपर जो एच डब्ल्यू का आइकॉन दिख रहा है वहाँ पे आप क्लिक कीजिए और वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप एच डब्ल्यू प्लस डिकोडर पे क्लिक कीजिए। और दोस्तों जैसे आप एच डब्ल्यू प्लस पे सिलेक्ट करते हो तो आप देख सकते हैं कि आपका वॉल्यूम थर्टी तक बढ़ गया है। तो दोस्तों इससे आपका मोबाइल का वॉल्यूम डबल बढ़ जाएगा। अगर आपके मोबाइल में एच डब्ल्यू प्लस का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली पीछे जाना है और मेन मेन्यू में आने के बाद आपको यहाँ पे जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं वहाँ पे क्लिक करके आपको सेटिंग में जाना है। उसके बाद आपको डिकोडर में जाना है, जो थ्री नंबर का ऑप्शन है वहाँ पे जाने के बाद आपको एच डब्ल्यू डिकोडर जो ऑफ होगा उसे आपको ऑन करके रखना होगा। तो दोस्तों इसे ऑन करने के बाद स्क्रीन पे आपको एच डब्ल्यू प्लस का ऑप्शन वहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं ट्रिक नंबर टू के बारे में। तो दोस्तों अगर आप कोई भी वीडियो अपने mx Player पे वॉच कर रहे हो और आपके व्हाट्सअप पे या ईमेल पे कोई मैसेज आता है तो आप उस मैसेज पे अगर क्लिक करते हो तो आपकी वीडियो पॉज हो जाती है। ट्रिक नंबर टू में हम बताने वाले हैं कि आप किस तरह से अपनी वीडियो को कंटिन्यू रखे हुए अपने मैसेजेस चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग में जाना होगा। वहाँ पे जाने के बाद आपको प्लेयर पे क्लिक करना है। जैसे आप प्लेयर पे क्लिक करते हैं नीचे जाइए और वहाँ पे नीचे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बैकग्राउंड प्ले। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप यहाँ पे लिखा हुआ है बैकग्राउंड प्ले। तो इस पे क्लिक करने के बाद आप वीडियो देखते हुए कोई भी मैसेजेस व्हाट्सअप के या फेसबुक के मैसेजेस अगर आप ओपन करते हैं तो आपकी वीडियो बैकग्राउंड में कंटिन्यू चालू रहेगी, वो बंद नहीं होगी। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं ट्रिक नंबर थ्री के बारे में। तो दोस्तों जब भी आप वीडियो को प्ले करते हो तो आपको क्या करना पड़ता है कि जो प्ले बटन है वहाँ पे आप क्लिक करते हो तो वीडियो प्ले हो जाती है, और जब भी आपको उसे पॉज करना हो तो आपको फिर से पॉज बटन पे क्लिक करना पड़ता है। तो दोस्तों ट्रिक नंबर थ्री में हम ये बताने वाले हैं कि आप अपने स्क्रीन पर कहीं भी डबल टैप करके अपनी वीडियो को पॉज और प्ले कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन हमें कैसे यूज़ करना है इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके लिए क्या करना है, आपको मेन मेन्यू में जाना है। यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करके फिर से सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको फिर से प्लेयर में जाना है और वहाँ पे जाने के बाद जो कंट्रोल्स का ऑप्शन है उसे क्लिक कर दीजिए और वहाँ पे जो डबल टैप का ऑप्शन है वो अभी एनेबल नहीं है, उसे आपको एनेबल करना होगा और इसे ओके कर दीजिए। तो इसके बाद मैं आपको अपने वीडियो प्लेयर पे लेके चलता हूँ और आपको इसे प्ले पॉज करके दिखाता हूँ। तो जैसे मैं आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने डबल टैप किया तो मेरी वीडियो प्ले हो गई। मैं स्क्रीन पे कहीं भी इसे डबल टैप करता हूँ और देखिए ये फिर से पॉज हो गई। ये देखिए दोस्तों, ये फिर से प्ले हो गई और फिर से पॉज हो गई। तो दोस्तों अभी बात करते हैं ट्रिक नंबर फोर के बारे में। तो दोस्तों ज़्यादातर हम MX Player अपने वीडियोस प्ले करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि हम MX Player पर ऑडियो भी सुन सकते हैं? तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे ठीक से देखेंगे तो आपको यहाँ पे कोई भी ऑडियो फाइल या ऑडियो वाला फोल्डर यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। तो आपको उन फाइल्स को यहाँ पे ब्राउज़ करने के लिए एक ऑप्शन को एनेबल करना होगा। तो इसके लिए भी आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग पे जाना होगा और वहाँ पे जाने के बाद आपको ऑडियो पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप ऑडियो पे क्लिक करते हैं आपके सामने पहला ही ऑप्शन आएगा ऑडियो प्लेयर, जो कि अभी डिसेबल है। आपको इसे एनेबल करना होगा और इसे एनेबल करने के बाद आपको फिर से बैक जाना है। जैसे ही आप बैक आ गए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे ट्वेल्व जो ऑडियो फाइल्स है वो यहाँ पे अभी दिखाई दे रहे हैं, पहले ये दिखाई नहीं दे रहे थे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसे आप ऑडियो प्लेयर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं ट्रिक नंबर फाइव के बारे में। तो दोस्तों कभी-कभी आपके मोबाइल में एक वीडियो फाइल होती है जो बहुत ही हाई क्वालिटी होती है और वो आपके मोबाइल का जो मीडिया प्लेयर है वो इसे प्ले नहीं कर पाता है। तो अगर आप उसे MX Player से भी अगर प्ले करने की कोशिश करते हैं तो वो MX Player में भी प्ले नहीं होता है। तो दोस्तों आपको उस केस में क्या करना होता है कि तो जैसे कि मैंने पहले बताया था कि आपको यहाँ पे H W, H W plus और एस डब्ल्यू डिकोडर मिल रहे हैं, यहाँ पे जाके आपको एस डब्ल्यू सिलेक्ट करना होगा। और जैसे आप एस डब्ल्यू सिलेक्ट करते हो आपकी फ़ाइल कितनी भी हाई क्वालिटी क्यों ना हो यहाँ पे प्ले हो जाएगी। तो दोस्तों कभी-कभी बहुत ही बड़ी फाइल होती है वो प्ले तो हो जाती है लेकिन उनका ऑडियो नहीं सुनाई देता, और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि ऑडियो सुनाई देती है लेकिन वीडियो बिल्कुल भी प्ले नहीं होता। तो अगर आप एस डब्ल्यू डिकोडर सिलेक्ट करते हैं तो आपकी ऑडियो और वीडियो कितनी भी हाई डेफिनेशन हो वो यहाँ पे प्ले हो सकती है। तो दोस्तों ये थे वो पांच फीचर्स जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे। तो आपको हमारे आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।